वेलकम स्टूडेंट्स हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म TopCoaching में। आई होप आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर है, समझ में आ रहे हैं। चलिए, सो हेलो महक, नमस्ते बच्चा, क्या नाम है आपका? नेम डाल रखा है आपने, तो बहुत बढ़िया, अच्छा लगा भाई, टाइम पे आ गए आप सभी बच्चे। भाई टाइम पे आ जाने से क्या होता है कि कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका मिस नहीं होता है, ठीक है, और आपको पीछे से देखना नहीं पड़ता है, फिर लगता क्या रिकॉर्डेड lecture लगता है, फिर लाइव का अलग ही मज़ा है गाइज। आप अच्छे से इंटरेक्शन कर सकते हो मेरे साथ और जो चाहे अपने डाउट्स पूछ सकते हो। गुड इवनिंग सैफ। चलिए, तो आज आपको पता है आज हमारा नया चैप्टर शुरू होने वाला है, dual nature of radiation and matter, ठीक है, और आज इसका पहला lecture होगा गाइस। ये बहुत ही अच्छा चैप्टर है, ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड लगेगा आपको अगर आपके जो स्टार्टिंग के कॉन्सेप्ट है वो क्लियर नहीं है, लेकिन अगर स्टार्टिंग के कॉन्सेप्ट आपके अच्छे से क्लियर होते चले जाएंगे तो आपको ये चैप्टर बहुत ईजी लगने लगेगा। चैप्टर ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है, आने वाले तीन या छः चार lecture में आपका चैप्टर ख़त्म हो जाएगा और बहुत डिटेल में हम जाके इन चीज़ों को समझेंगे जो इस चैप्टर के अंदर दी गई है। चैप्टर ज़्यादातर आपका कंसेप्ट पे बेस्ड है और न्यूमेरिकल भी इसमें देखने को मिलते हैं और जो आपके पूछे भी जाते हैं एग्जाम में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये आपका और आपको अच्छे खासे मार्क्स भी दिलवा सकता है, ठीक है। Good evening sky, okay Gungun. चलिए, तो गुनगुन, महक, स्काई, सैफ, भाई मेरे स्टूडेंट्स, आई होप आप सभी तैयार हैं अच्छे से। अब हम इस lecture को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज हमें क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और हम बात करेंगे आज के टॉपिक की। आज के टॉपिक में सबसे पहले हम बात करेंगे वर्क फंक्शन की, कि वर्क फंक्शन क्या चीज़ होती है। वर्क फंक्शन के बाद हम बात करेंगे photoelectric effect, जो इस चैप्टर की जान है। photoelectric effect ही सबसे ज़्यादा पूछा गया है इस चैप्टर में और काफ़ी पार्ट्स में आपको photoelectric effect कंप्लीटली समझ में आएगा, ठीक है। तो आज हम इसका स्टार्टिंग वाला फेज पढ़ेंगे photoelectric effect का, ठीक है। चलिए गाइस, तो स्टार्ट करते हैं the first topic, work function. भाई क्या होता है वर्क फंक्शन? डेफिनेशन बाद में पढ़ेंगे, बट पहले इसको बहुत अच्छे से समझ लेते हैं। वर्क फंक्शन क्या होता है? देखिए, अगर हम समझें, जैसे मान के चलो आपने कोई मेटल के सरफेस ली, आपने क्या ले लिया, आपने कोई एक मेटल की सरफेस ली, ठीक है। अंडर नॉर्मल कंडीशन ये कैसा है? अब ये नॉर्मल कंडीशन में, नॉर्मल कंडीशन का मतलब ना तो आपने इसका टेम्परेचर बढ़ाया ना कुछ, नॉर्मल कंडीशन में है ये। ये है क्या, आप मान के चलो ये आपका सोडियम मेटल है, Na, ठीक है, Na मेटल है आपका ये। और ध्यान से रखना, हम इस पूरे चैप्टर में मेटल ही लेंगे, जो भी सरफेस आप लोगे मेटल की लोगे, ठीक है। हम नॉन मेटल या बाकी किसी भी सरफेस की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे एक मेटल सरफेस की। चलिए, अंडर नॉर्मल कंडीशन गाइस, अगर हम इसको और अच्छे से समझे, ऐसे ना बना के भाई, अगर आपको डिटेल में समझाने के लिए एक सही डायग्राम बना लेता हूँ मैं, थोड़ा बड़ा बना लेता हूँ। मान के चलो।
ये कुछ ऐसे है आपका, ठीक है। और ये आपका नॉर्मल कंडीशन में, नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है कि इस मेटल के अंदर आप सभी को पता है एटम्स होते हैं, और एटम्स में आपको ये पता है आपके कुछ फ्रीली इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो मान के चलो कि ये मेरा एटम है, ठीक है, और इसके अंदर सोडियम मेटल है, तो सोडियम मेटल के अंदर आपके तीन वो बनते हैं, क्या हम मान के चलेंगे कि तीन इसकी आपकी शेल्स हैं, के एल एम एन। आप मान के चलो ये वाली के है, तो इसके अंदर क्या होता है भाई, सोडियम का आपने सभी से पढ़ा है, क्या आता है भाई, टू एट वन, इलेवन इसका नंबर होता है, तो टू एट वन में आप मान के चल सकते हो। अंदर वाली जो सबसे पहली है इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो बाहर वाली है इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। और जो सबसे बाहर वाली है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन है आपका। तो इसमें हमें आप सभी को पता है कि यार आपके न्यूक्लियस के पास ये क्या है, आपका न्यूक्लियस है। तो हम दूसरे कलर से बना लेते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर आपका क्या होता है, न्यूक्लियस के अंदर आपके होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो न्यूट्रल्स होते हैं। अब प्रोटॉन के वजह से यहाँ पे क्या होता है, आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड बनता है, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन को अपने चारों तरफ घुमा के रखता है। लेकिन जितना आप इससे दूर जाओगे उतना क्या हो जाता है, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड वीक होता चला जाएगा। आपने पढ़ा है भाई, क्या आपने पता है that E is one upon R square, पढ़ा है आपने बहुत अच्छे से। आपने भी पढ़ा है डेट फोर्स भी वन अपॉन आर स्क्वायर का रेसिप्रोकल होता है, यानी जितना डिस्टेंस बढ़ेगा उतना आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स वीक होता चला जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि इस इन सभी इलेक्ट्रॉन के कंपैरिजन में ये जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है ये कैसा है, ये लूजली बाउंड है। कैसा है ये, लूजली बाउंड है। हम कह देंगे कि भाई ये कैसा है, ये लूजली बाउंड है, यानी बाकी सबके कंपैरिजन में इस वाले इलेक्ट्रॉन को निकालना आसान है, है कि नहीं है। चलिए, तो यहां तक आई होप आपको चीज अच्छे समझ में आ गई होगी। अब इसके अंदर मिलियंस ऑफ एटम्स हैं, ऐसा मान के चलते हैं। तो इसका जो सबसे आखिरी वाला जो इलेक्ट्रॉन है, जिसको हम लूजली बाउंड और इसको हम फ्री इलेक्ट्रॉन भी बोलते हैं, ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या कर सकते हैं, ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स इसकी सरफेस में घूम सकते हैं, ठीक है, लेकिन सरफेस से बाहर नहीं आ सकते। क्यों ऐसा क्यों सर? नॉर्मल कंडीशन मतलब ना तो आप इसका टेम्परेचर बढ़ा रहे, ना ही कोई भी इस पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बढ़ा रहे, नॉर्मल कंडीशन इसका मतलब। अब क्या है कि इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो फ्रीली तो है, वो इसकी सरफेस पे भी घूम सकता है, यहाँ यहाँ भी घूम सकता है, लेकिन जैसे ही वो इसकी सरफेस को बाहर आना चाहेगा, वो चाहेगा कि मैं बाहर निकलूं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन क्या चाह रहा है कि मैं बाहर निकलूं, लेकिन जैसे ही ये बाहर निकलेगा यहां सरफेस पे क्या हो जाएगा, surface get positively charge. Simple सी बात है भाई, सरफेस पे इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन ने यहाँ पे अपनी जगह खाली करी तो ये क्या हो जाएगी, surface get positive charge, same amount का पॉजिटिव चार्ज सरफेस पे भी आ जाएगा। आई बात समझ में? इलेक्ट्रॉन बाहर जाना चाहता है, लेकिन सेम अमाउंट के इस पे पॉजिटिव चार्ज आने की वजह से किस पे, सरफेस पे क्या होगा, ये वापस इसको अपने तरफ अट्रैक्ट कर लेगा और कह देगा भाई वापस आ, भाई कहाँ जा रहा है, वापस आ, मैं तो ये जाने नहीं दूंगा। आई होप आपको यहाँ तक चीज़ समझ में आई। अगर यहाँ तक चीज़ समझ में आई तो आगे की भी मैं आपको चीज़ें समझा देता हूँ। चलिए तो ठीक है, ओके, वेलकम पायल और लविश, मैं बढ़िया हूँ। चलिए तो बहुत बढ़िया, आई होप आपको चीज़ समझ में आई, यहाँ तक सब चीज़ क्लियर है, कोई कन्फ्यूजन कोई डाउट वाली बात नहीं है, ठीक है। बट आपको कॉन्सेप्ट एक एक क्लियर होना चाहिए, क्या कि इलेक्ट्रॉन चाह रहा है बाहर जाना, बट यहाँ पे जैसे ही सरफेस छोड़ेगा क्या हो जाएगा, सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और इसको वापस अपनी तरफ खींच लेगा। इसी को हम बोल देते हैं पोटेंशियल बैरियर। क्या बोल देते हैं? Potential barrier. Due to potential barrier, due to potential barrier electron can't escape surface of metal in normal condition, in normal condition. Simple सी बात है। अब देखिए, अब आप चाहते हो कि इलेक्ट्रॉन बाहर आए तो उसके लिए आपको इसको कुछ अमाउंट की एनर्जी देनी पड़ेगी। आपको क्या देना पड़ेगा? कुछ अमाउंट की इसको एनर्जी देनी पड़ेगी। आइए, कितने अमाउंट की एनर्जी देनी पड़ेगी समझे। अगर मान के चलो कि आपने यहाँ पे इस इलेक्ट्रॉन को कुछ अमाउंट की एनर्जी दी, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ था, अब ये आते यहाँ पे कहाँ पे आ गया, सरफेस पे आ गया, ठीक है। अब इस सरफेस से बाहर जाना चाहता है तो आपका क्या करना पड़ेगा, आपको इसको कुछ अमाउंट की एनर्जी देनी पड़ेगी। बहुत सारे मेथड हैं गाइस, बहुत सारे मेथड है इसको एनर्जी देने के, आगे हम उसी बारे में बात करेंगे। बट आप समझ लो समहाउ आपने इसको एनर्जी दे दी, समहाउ आपने इसको क्या कर दिया, एनर्जी ट्रांसफर कर दी। Somehow energy is transfer to electron on metal surface, ठीक है। तो आपने क्या करा, इसको कुछ अमाउंट की एनर्जी दे दी और ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, इस एनर्जी को गेन करके अगर बाहर नहीं आ पाया तो कोई फायदा नहीं इस एनर्जी देने का। लेकिन धीरे धीरे आपने क्या करा, एनर्जी का अमाउंट बढ़ाया और एक पॉइंट ऐसा आया, एक ऐसी सिचुएशन बनी कि ये इलेक्ट्रॉन उस एनर्जी को पाने के बाद अपनी सरफेस से बाहर आ गया। क्या करा, अपनी सर, इस मेटल सरफेस से बाहर आ गया। इसी मिनिमम अमाउंट की एनर्जी को क्या बोलते हैं, इसी मिनिमम अमाउंट की एनर्जी को, मिनिमम कम से कम आपकी अमाउंट ऑफ एनर्जी, कम से कम का मतलब ये नहीं कि कम एनर्जी लेगा, कम से कम का मतलब वो एनर्जी का लेवल जिस पे आपका इलेक्ट्रॉन एनर्जी लेने के बाद बाहर आ जाए। आप ज़्यादा दोगे तो भी बाहर आएगा, लेकिन मिनिमम का कहने का मतलब मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी, उस मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी पे, minimum amount of energy on which electron comes out of surface, comes out of metal surface. ये भी ध्यान रखना कि हमें हर जगह मेटल जरूर लिखना है, comes out of metal surface. इसी को आप क्या बोलते हो, इसी को आप वर्क फंक्शन बोलते हो। तो वर्क फंक्शन एक एनर्जी है गाइस। क्या है वर्क फंक्शन? एक एनर्जी है, मिनिमम अमाउंट की एनर्जी है जिसको एब्जॉर्ब करने के बाद इलेक्ट्रॉन इस सरफेस से बाहर आ सकता है। या फिर आप सिंपल शब्दों में कहो तो जो पोटेंशियल बैरियर इस पे था, उस पोटेंशियल बैरियर को तोड़ने के लिए जितनी एनर्जी इसको चाहिए वही एनर्जी को आप क्या बोल देते हो, वर्क फंक्शन बोल देते हो। ठीक है, इसी को हम क्या बोल देते हैं, वर्क फंक्शन बोल देते हैं। आई बात समझ में? क्या होता है वर्क फंक्शन? वर्क फंक्शन का कॉन्सेप्ट आप अच्छे से समझ लें, यहाँ भी इस चैप्टर में भी काम आएगा और आपका जो सेमीकंडक्टर चैप्टर है उसमें भी काम आएगा। तो वर्क फंक्शन का कॉन्सेप्ट समझ लिया आई होप आप सभी ने। कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट हो माइंड में तो आप कमेंट के जरिए बता सकते हैं। ठीक है, चलिए भाई कश्यप, ये सब चीज़ें यहाँ नहीं चलेंगी वरना ब्लॉक हो जाओगे, साफ बता रहा हूँ। ठीक है जी, वी तो ठीक है, बट थोड़ा अपनी लिमिट्स समझिए बच्चा, आप स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट की तरह रहें। और ये प्लेटफॉर्म फ्री है आपके लिए यार, अच्छे से पढ़ो यार, मज़े करके पढ़ो। कोई कन्फ्यूजन, कोई डाउट आए तो पूछो। तो लविश, शेफ, पायल और महक, और जितने बच्चे मेरी बात सुन रहे हैं फटाक से कमेंट करके बता दें। ठीक है, हाँ न्यूमेरिकल भी कराएंगे राजकुमारी जी, डोंट वरी। और गुनगुन, सभी अपना रिस्पॉन्स दे दें। ठीक है, चलिए। करण कह रहे हैं कि सर जो मिनिमम एनर्जी हमने दी वो कॉलेजन में यूज होगी तो इलेक्ट्रॉन बाहर कैसे आएगा? बच्चा एक बात सोच के देखो, हम यहाँ पे एनर्जी दे रहे हैं, ठीक है। अब आप बात से सुनो, अगर कोई पार्टिकल होता तो आप कॉलेजन कह सकते हो, बट एनर्जी यहाँ पे किसी और फॉर्म में आ रही है। देखो एनर्जी वेव के फॉर्म में ट्रेवल कर रही है। आप मेरी बहुत अच्छे से बात सुने, मान के चलो आपने हीट वेव्स दी, वो भी वेव्स के फॉर्म में ट्रेवल कर रही है, ठीक। और आपने क्या करा, इलेक्ट्रिक फील्ड में इसको रखा तो भी आप इसको बाहर निकाल सकते हो। सेवरल वेज हैं। एक आपका यूवी रेज दे हो तो वहां भी आपको वेव्स मिलेंगी, यानी आप एनर्जी ट्रांसफर कर रहे हो, आप किसी पार्टिकल को उस पर नहीं मार के मार रहे हो। एक तरीका है जिसको हम सेकेंडरी एमिशन बोलते हैं, वो भी मैं आगे डिस्कस करूंगा। तो बच्चा सुन लो, यहाँ पे हमने जो एनर्जी ला के डाली वो वेव्स की फॉर्म में, पार्टिकल नहीं है। पार्टिकल होता तो मोमेंटम होता तो आप कह सकते थे, ठीक है। हाँ अगर बात करते हैं हम फोटोन्स की तो बात अलग थी।
मोमेंटम होगा, बिल्कुल सही। अगर बात कर रहे हैं पार्टिकल की, पार्टिकल है तो मोमेंटम होगा बच्चा। मैं बिल्कुल आपकी बात से डिसएग्री नहीं हूँ, एग्री हूँ कि आपने यहाँ पे किसी तरीके से आप जैसे लाइट एनर्जी है, लाइट एनर्जी फोटॉन्स हम उसको कंसिडर करते हैं, फोटॉन्स आके इस पर क्या करेंगे, मोमेंटम करेंगे, कुछ एनर्जी वहाँ खर्च होगी लेकिन इतनी भी खर्च नहीं होगी कि ये बाहर ना आ सके, ठीक है। वो जो आपकी एनर्जी लेके आ रहा है वो काफ़ी हाई अमाउंट की होनी चाहिए, इतने अमाउंट की होनी चाहिए कि इलेक्ट्रॉन इस पोटेंशियल बैरियर को तोड़ सके और उस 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 फोर्स से निकल सके जो फोर्स इसको वापस इस सरफेस के अंदर खींच रहा है। क्या आपको आई बात समझ में? चलिए, आई होप आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। हेलो आकृति, वेलकम हमारे प्लेटफॉर्म पे। चलिए गाइस, सो आई होप करण आपका जो डाउट था वो दूर हो गया होगा। अगर देखो बच्चों, मिनिमम एनर्जी हमने दी, अगर वो आपकी कोलाइजन में चली गई मान के चलो, तो नहीं आएगा इलेक्ट्रॉन बाहर। समझ रहे हो मेरी बात को? इलेक्ट्रॉन बाहर आना चाहिए तभी हम कहेंगे कि वो वर्क फंक्शन है। अगर वो नहीं आ रहा तो हम नहीं कहेंगे वो वर्क फंक्शन है। तो बिल्कुल सही भाई, करण की तरह अगर किसी और बच्चे के माइंड में कोई डाउट है तो ज़रूर पूछे। अच्छा लगता है जब आप अपने डाउट्स पूछते हो, उसका मतलब आप अपने दिमाग को यूज़ करना चाह रहे हो, जैसे कि यहाँ पे करण ने करा। भाई करण क्या कर रहा है, कोशिश कर रहा है और अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझने की, तो उसके माइंड में डाउट आया इसी वजह से और फिर उसने यहाँ पे ये पूछा। तो इसी तरह आप भी जो हो सके, जो भी आपके दिमाग में डाउट्स आ रहे हैं तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं, ठीक है गाइस। तो हमने बहुत अच्छे से यहाँ पे वर्क फंक्शन का कॉन्सेप्ट पढ़ लिया। अब आइए पीछे, the minimum amount of energy वो required by an electron from the metal surface, यानी उसको कहाँ से बाहर निकलना है, मेटल सरफेस से बाहर निकलना है, is known as the work function of the metal. और यहाँ पे हम डिनोट करेंगे कि ये वर्क फंक्शन है मेटल का, ठीक। और इसको हम डिनोट करते हैं डब्ल्यू नॉट से। कई बार आपने किसी बुक में देखा होगा इसको हम फाई नॉट से भी डिनोट कर देते हैं, तो डब्ल्यू नॉट और phi naught. It is measured in electron volt, बिल्कुल सही, ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही मेजर करी जाती है। जब आप एटॉमिक फिजिक्स या न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ोगे तो वहां पे आपकी एनर्जी को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही ज़्यादातर दिखाया जाएगा, ठीक है। अब देखिए किस किस पे डिपेंड करती है। It's depend on the nature of the metal, कैसा आपका मेटल है भाई, मेटल आपका जैसा होगा उसका वर्क फंक्शन उतना ही अलग होगा। सबसे कम सीजियम का होता है, सबसे ज़्यादा प्लेटिनियम का होता है। तो आप जैसे जैसे मेटल की मटेरियल में डिफरेंस देखोगे, आप इनके वर्क फंक्शन में भी डिफरेंस देखोगे। दूसरी, the condition of its surface, उसकी सरफेस की कंडीशन कैसी है, सरफेस गीली तो नहीं है, सरफेस ज़्यादा हीट तो नहीं है, मतलब कंडीशन भी यहाँ पे आपको देखनी है। तो दो चीज़ पे आपका वर्क फंक्शन डिपेंड करता है, एक तो मटेरियल पे, दूसरा उस मटेरियल की सरफेस की कंडीशन पे। बहुत अच्छे से सुन ले, शायद एक मार्क्स में एमसीक्यू में ये चीज़ आपसे पूछ ले, ठीक है। चलिए गाइस, तो आगे बढ़ते हैं। ये तो हमने अच्छे से चीज़ समझ ली। अब हम बात करेंगे यहाँ पे कुछ और पॉइंट्स की, जैसे कि यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट की बात करी गई, ठीक है। तो आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट पता होना चाहिए कि वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है। पहली चीज़ यहाँ पे अगर हम वर्क फंक्शन की बात कर रहे हैं तो energy carried by an electron बराबर होगी।
जो उस इलेक्ट्रॉन ने एनर्जी ली जिसको लेके वो बाहर निकला, energy carried by an electron बराबर होगी आपके किसके, work done by electric field. ठीक है, ऐसा अगर हम इसको इक्वल अमाउंट में कैलकुलेट करना चाहते हैं, work done by electric field, ये किसके बराबर होता है, अभी हमने पढ़ा, it is equals to Q V. यहाँ पे वो कौन सा चार्ज है जिसको आप क्या कर रहे हो, बाहर निकाल रहे हो, वो है इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन इनटू वी। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, if voltage is equals to one volt, अगर आप ऐसा करते हो तो बच्चा यहाँ पे ये जो एनर्जी है ये किसके बराबर आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है 1.6 10 की पावर माइनस नाइनटीन, और यहाँ पे ये हो गया वन, तो ये बराबर हो गया आपके वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर हो गया आपके 1.6 10 की पावर माइनस नाइनटीन जूल के। आई बात समझ में? एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है 1.6 10 की पावर माइनस नाइनटीन जूल के। ठीक है, तो आपको बस ये समझाना था मुझे कि ये कैसे वैल्यू आई। तो कभी भी आपको जूल में दे रखा हो और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आपको कन्वर्ट करना पड़े तो ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। चलिए, ये है आपके सामने NCERT में एक टेबल दे रखी है। इस टेबल से आप आइडिया लगा सकते हो, क्या आइडिया लगा सकते हो कि अलग अलग मेटल के लिए अलग अलग वर्क फंक्शन है। यहाँ पे सीजियम मेटल है 2.14 इसका वर्क फंक्शन है। फिर आगे आपका के, ठीक है, पोटेशियम 2.30, फिर सोडियम 2.75, यानी अलग अलग मेटल के लिए अलग अलग वर्क फंक्शन। जितना ज़्यादा वर्क फंक्शन मतलब इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा दिक्कत हो रही है उसमें से निकलने में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा प्लेटिनियम 5.65, यानी प्लेटिनियम में से इलेक्ट्रॉन निकालना सबसे ज़्यादा हार्ड है as comparison to other metal. ठीक है, अगर आप यहाँ जैसे मैंने यहाँ पे सोडियम ले रखा था, अगर आप सोडियम ना लेकर मैं प्लेटिनियम लेता तो वहां पे वर्क फंक्शन की एनर्जी ज़्यादा लेनी थी मुझे, तभी क्या होगा मेरा प्लेटिनियम में से इलेक्ट्रॉन बाहर एमिट करेगा। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया कि क्या वर्क फंक्शन का कॉन्सेप्ट है। वर्क फंक्शन समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, इसलिए आपको फिर आगे चीज़ें समझ में आएंगी। गुड इवनिंग बच्चा। ठीक है, तो I hope आप सभी को चीज़ क्लियर है, कोई कन्फ्यूजन कोई डाउट नहीं होना चाहिए माइंड में। ठीक, चलिए अगर अच्छे से क्लियर है तो अब हम आगे बढ़ सकते हैं। Let's move ahead, और आप एंड तक बने रहेंगे तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ाई बहुत अच्छी होती है गाइस। ठीक है, हम बिल्कुल भी आपकी पढ़ाई के साथ मजाक नहीं करेंगे, बट आपको भी हमारे साथ मजाक ज़्यादा नहीं करना है, पढ़ाई पे भी ध्यान देना है। ठीक है, अब देखिए इलेक्ट्रॉन एमिशन क्या होता है। The phenomena of emission of electron from a metal surface is called electron emission. यानी जब कभी भी किसी मेटल सरफेस में से कोई एक इलेक्ट्रॉन निकल के बाहर आ जाएगा, इसी को आप क्या बोल देते हो, एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन बोल देते हो।
इस एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन को कई तरीके से करा जा सकता है, ठीक है। और एक चीज और यहाँ पे दूसरी लाइन पढ़ते हैं, energy of electron must be higher than the work function of the metal for electron emission. क्या कंडीशन है इलेक्ट्रॉन एमिशन की? इलेक्ट्रॉन एमिशन की ये कंडीशन है कि आपका जो इलेक्ट्रॉन है जो बाहर आना चाहता है उसकी एनर्जी वर्क फंक्शन से ज्यादा होना चाहिए। The energy of electron must be higher than the work function. मतलब क्या कंडीशन बैठी? कंडीशन ये बैठी कि energy of electron must be greater than किससे? वर्क फंक्शन ऑफ मेटल। बच्चा ध्यान देना, वर्क फंक्शन है मेटल के लिए, वर्क फंक्शन ऑफ मेटल, यानी वर्क फंक्शन जब भी आप निकाल रहे हो मेटल के लिए निकालते हो, और एनर्जी हम यहाँ इलेक्ट्रॉन की देख रहे हैं, यानी इलेक्ट्रॉन की एनर्जी मेटल के वर्क फंक्शन से ज्यादा होना चाहिए। हुई चीज क्लियर? मैं नहीं चाहता आपको इस इस टाइप के भी टॉपिक्स में आप फंसे। गुड इवनिंग बायोटेक बच्चा, यू आर लेट, बट ज़्यादा भी लेट नहीं हुए हो आप, ठीक है। चलिए, अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है पिछले टॉपिक्स में तो आप यहीं से कैरी ऑन कर सकते हैं। अगर आपको बिल्कुल भी चीज़ समझ नहीं आती तो आप स्टार्टिंग से करें। हेलो रवीना, ठीक है। चलिए गाइस, तो यहाँ पे हमने देख लिया क्या energy of electron is greater than work function of metal होगा, तभी आपका इलेक्ट्रॉन एमिट करेगा, और इसी फिनोमिना को हम इलेक्ट्रॉन एमिशन कह देते हैं। चलिए, टाइप्स ऑफ एमिशन, आपके कितने तरह के एमिशन हो सकते हैं, कितने तरीके से आप किसी मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन को एमिट करा सकते हो, तो इसमें आप पढ़ सकते हो थर्मो थर्मियोनिक एमिशन, ठीक है, फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन, ठीक है, उसके बाद आपका फील्ड एमिशन, और उसके बाद आता है आपका सेकेंडरी एमिशन। ये चार ऐसे टाइप हैं, इनकी हेल्प से आप किसी भी सरफेस से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल सकते हैं। अगर बात करें थर्मियोनिक एमिशन सबसे पहले टाइप की, तो क्या है थर्मियोनिक एमिशन, बहुत अच्छे समझे। सबसे पहले टाइप की बात करें थर्मियोनिक एमिशन की, आपको इसके नाम से ही समझ में आ गया होगा थर्मियोनिक। थर्मियोनिक मतलब गर्मी, ठीक है, थर्मल एनर्जी के यूज करके। मान के चलो कि आपने अपनी प्लेट ली ऐसे, और उस प्लेट को आपने क्या करा, किसी बर्नर के नीचे रख दिया, जिसमें से आपके क्या निकल रही हैं, आपकी फ्लेम्स निकल रही हैं। इन फ्लेम से क्या हो रहा है भाई, इन फ्लेम से आपकी हीट वेव्स आ रही हैं, ठीक है। ये क्या है, आपकी हीट वेव्स जाएंगी। ये हीट वेव्स इसकी सरफेस में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो फ्रीली इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये क्या है आपका, ये एक फ्री इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। क्या है ये, ये आपका फ्री इलेक्ट्रॉन है, लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन है, लास्ट शेल का इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो क्या करेगा ये, ये यहां से इस हीट वेव से एनर्जी लेगा और टक देनी सी बाहर आ जाएगा इस सरफेस से, ठीक है। इसको हम क्या बोल देते हैं, जब ये इलेक्ट्रॉन अंदर था तो भाई ये इलेक्ट्रॉन था, जैसे ही बाहर आया इसका नया नाम रख दिया, इसका नामकरण हो गया और इसको हम बोल देते हैं थर्मियोनिक इलेक्ट्रॉन।
ठीक है, फिर इसको बोलते हैं थर्मो इलेक्ट्रॉन, तो आप थर्मो इलेक्ट्रॉन कह देते हो, ठीक है। तो एक तो ये प्रोसेस है आपका किसी भी इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने का। एक प्रोसेस आपका क्या है, दूसरा प्रोसेस अगर हम देखें photoelectric emission, या photoelectric emission जो आपका इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेगा आपको, ठीक है। इसी एमिशन के बारे में हम सबसे ज़्यादा बात करेंगे, ठीक। चलिए, तो यहाँ पे क्या करना है, इसमें अगर आप मान के चलो कि आपने अपनी कोई एक मेटल प्लेट ली, ठीक, ये क्या है आपकी मेटल प्लेट है, ध्यान से सुनना, इसमें हम जो भी सरफेस लेंगे मेटल की लेंगे गाइस, ठीक। ये आपकी मेटल की कोई सरफेस है। अब आप इस पर क्या करा रहे हो, आप अब मान के चलो ये आपका कोई सोर्स है, कोई सा भी सोर्स है, मान के चलो चलो सन है, सन में से आपकी क्या आ रही है, इस पे आके गिर रही हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। कौन सी वेव्स? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर हीट वेव्स गिर रही हैं तो आपका क्या है, थर्मोनिक एमिशन है। अगर आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आके स्ट्राइक कर रही है आपके सरफेस को, तो जो आपका इलेक्ट्रॉन है अब वो क्या करेगा, वो इस एनर्जी को, इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की हेल्प से एनर्जी गेन करेगा और बाहर आके कूद जाएगा। इस इलेक्ट्रॉन को जैसे ये बाहर आएगा उसको आप क्या बोलते हो, फोटो इलेक्ट्रॉन बोलते हो। क्या बोलते हो? फोटो इलेक्ट्रॉन बोलते हो, ठीक है। तो ये दो टाइप हैं जो आपको सेम जैसे दिख रहे हैं, बट आपको इनके बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए। यहाँ पे हम हीट की हेल्प से, हीट वेव की हेल्प से इलेक्ट्रॉन को निकाल रहे हैं, यहाँ पे हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की हेल्प से निकाल रहे हैं। सुनना फर्क, ठीक है। क्या ये दोनों आपको मेथड समझ में आ गए? आगे तो अच्छी बात है। चलिए अब हम आगे बढ़ सकते हैं और आगे बाकी दोनों टाइप्स के बारे में भी बात करते हैं। चलिए अब बात करते हैं थर्ड टाइप की। तो आपका जो थर्ड टाइप है गाइस, आपका जो थर्ड टाइप है वो है आपका फील्ड एमिशन। कौन सा एमिशन? Field emission. ये क्या तरीका है, ये सुन लो मेरी बात, ये क्या तरीका है। मान के चलो कि आपने अपनी कोई प्लेट ली, आपने कोई प्लेट ली, मेटल प्लेट ली, ठीक, और इस मेटल प्लेट को आपने क्या करा, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख दिया, किसी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख दिया। मान के चलो क्या रख दिया, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख दिया इस तरीके से। तो क्या होगा भाई, यहां से आपका फील्ड इलेक्ट, देखिए एक चीज और है कि आपका जो इलेक्ट्रिक कंडीशन ये भी है कि आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी power ten to the power three से ten to the power eight volt per metre होनी चाहिए। समझ रहे हो मेरी बात को? जो यहाँ पे ई है इसकी वैल्यू इतनी होनी ही चाहिए, समझ रहे हो, इस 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 रेंज के बीच में होनी चाहिए। तो क्या होगा, जो आपका यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, जो यहाँ पे आपका इलेक्ट्रॉन है वो एमिट कर देगा। मान के चलो कि पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड इतना स्ट्रांग होगा कि इसके पोटेंशियल बैरियर को ब्रेक करवा के इस इलेक्ट्रॉन को इसके इधर अट्रैक्ट कर देगा, इसके पॉजिटिव एंड पे। आई बात समझ में? ठीक, बस इतना ही है इसमें। बट ये जो मेथड है it is not very safe, it is dangerous. इसमें ये डेंजरस है एंड लेस एफिशिएंट है, और लेस एफिशिएंट है, इतना ज़्यादा एफिशिएंट भी नहीं है, तो इसलिए इसको इतना यूज़ नहीं करा जाता। जो सबसे ज़्यादा वाइडली यूज़ है वो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन है गाइस, और आपका थर्मियोनिक एमिशन है, इसलिए पहले मैंने उनको बताया। बट ये नॉलेज भी आपको होनी चाहिए कि कितनी तरीके से आप किसी इलेक्ट्रॉन को एमिट करा सकते हो सरफेस से। फिर एक जो नया, बिल्कुल सबसे नया मेथड है वो है गाइस आपका सेकेंडरी एमिशन। ठीक है, सेकेंडरी एमिशन में क्या होता है? सेकेंडरी एमिशन में कुछ ऐसा होता है कि मान के चलो आपकी मेटल प्लेट है, ठीक है, और इस मेटल प्लेट पे आपने क्या करा, इलेक्ट्रॉन्स को बहुत हाई स्पीड से लाके डाल दिया। क्या कर रहे हो आप, किसी एक इलेक्ट्रॉन को, एक क्या है ये, ये है आपका हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन। कैसा इलेक्ट्रॉन है, हाई वेलोसिटी लिख लो तो ज़्यादा सही है, डायरेक्शन भी क्योंकि इसमें आ जाएगी, हाई वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन। ठीक, हाई वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन है, ये इस पे जाके क्या करेगा, स्ट्राइक करेगा। भाई इलेक्ट्रॉन है तो साफ सी बात है बड़े आराम से इसके अंदर घुस जाएगा, और ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ क्या करेगा, दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ कोलिजन करेगा। टक देनी सी आया, टक से हेडशॉट, जैसे कि आप कहते हो अपने भाई गेम प्ले करते हुए कि टक से हेडशॉट मारा, इस इलेक्ट्रॉन को इसने क्या करा, अपनी एनर्जी ट्रांसफर कर दी। क्या कर दी, अपनी एनर्जी ट्रांसफर कर दी यहाँ पे इसने। और अगर ये एनर्जी ट्रांसफर इस पे हो गई, इतने ज़्यादा अमाउंट की होगी, इस मेटल के वर्क फंक्शन से ज़्यादा अमाउंट की हो गई, तो क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा। और इस इलेक्ट्रॉन के बाहर आते ही हम इसको क्या नाम दे देते हैं, इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं इसको हम, सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो अब तक हमने अच्छी सी चीज़ समझ ली, कोई कंफ्यूजन कोई डाउट यहाँ तक तो आप कमेंट के जरिए बता सकते हैं। नहीं है कोई कंफ्यूजन कोई डाउट, फिर हम आगे बढ़ेंगे और फिर हम बात करेंगे अपने दूसरे टॉपिक की, जिसकी बात करते हैं photoelectric effect की। थर्मोनिक एमिशन इलेक्ट्रिसिटी पास करने पर भी पॉसिबल है। पॉसिबल है तब अगर इलेक्ट्रिसिटी आपकी कन्वर्ट होती है किसमें, आपकी हीट एनर्जी में। क्या बात कही मैंने करण, अगर आपकी इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी कन्वर्ट हो जाती है आपकी किसमें, थर्मल एनर्जी में। थर्मोनिक एमिशन बिल्कुल डिपेंड करता है आपके थर्मल एनर्जी पे। थर्मल एनर्जी नहीं तो थर्मोनिक एमिशन नहीं।
भाई जैसा नाम वैसा काम, समझ रहे हो मेरी बात को। अगर आपका एमिशन इलेक्ट्रिसिटी की वजह से हो रहा है तो बच्चा उसको फिर आप क्या बोलोगे, उसको आप बोलोगे फील्ड एमिशन। लेकिन हाँ, अगर कुछ ऐसा हो रहा है कि इलेक्ट्रिसिटी कन्वर्ट हो गई, वो कब होता है, जब रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है मटेरियल का, और उस रेजिस्टेंस के वजह से इलेक्ट्रिसिटी कन्वर्ट हो रही है हीट एनर्जी में, और उस हीट एनर्जी को इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करके आपका इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाए, तब आप कह सकते हो करण कि यस सर, अब हमारा इलेक्ट्रिसिटी की वजह से भी थर्मोनिक एमिशन हो रहा है। बट गौर से देखा जाए तो इलेक्ट्रिसिटी जब थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है तब आपका एमिशन हो रहा है, तो एक तरीके से वो थर्मोनिक एमिशन ही हुआ। ठीक, चलिए, तो हमने यहाँ पे चीज़ों को बहुत अच्छे से पढ़ा, समझा। अगर किसी बच्चे को कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट के जरिए पूछें। चलेगा गाइस, तो अब हम आगे बढ़ लेते हैं और अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है गाइस वो है आपका photoelectric effect. इस चैप्टर की जान है भाई ये, ध्यान से सुन लेना। तो आज के lecture में आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन मिल रहा है, नेक्स्ट lecture जो होगा उस lecture में हम बहुत डिटेल में जाके अच्छे से समझेंगे photoelectric effect को, एक्सपेरिमेंटल स्टडी करेंगे उसकी। बट उससे पहले ये तो जान ले, आइए समझते हैं क्या होता है photoelectric effect. देखिए यहाँ पे आपकी एक लाइन लिखी हुई है, डेफिनेशन है, when light of suitable frequency, ध्यान दीजिए सुइटेबल फ्रीक्वेंसी मतलब एक फ्रीक्वेंसी का अमाउंट भी होना चाहिए कुछ, कि उस अमाउंट से अबव अगर आपकी लाइट की फ्रीक्वेंसी है तभी ये पॉसिबल है। When light of suitable frequency illuminates a metal surface, यानी मेटल सरफेस पर आके गिर रही है, electrons are emitted from the metal surface, the phenomena is called photoelectric effect. इसी फिनोमिना को हम photoelectric effect कहते हैं। मान के चलो क्या, मान के चलो कि आपने सन, आपका सन है भाई, सन बहुत अच्छा एग्जाम्पल रहेगा क्योंकि <coughs> सन में से आपकी यूवी रेज भी आती हैं और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी आप कह सकते हो कि वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, ठीक है। और आपने धूप में किसी अपनी मेटल प्लेट को ऐसे रख दिया, अब इस धूप में से क्या हो रहा है भाई, आपकी लाइट वेव्स कह सकते हो आप, ठीक है, लाइट है ये सुइटेबल फ्रिक्वेंसी की, क्या है, इसको मैं यहाँ पे सोर्स लिख दूं तो ज़्यादा सही रहेगा। ये मेरा क्या है, ये मेरा कोई सोर्स है, और ये यहाँ पे क्या कर रहा है भाई, ये चीज़ क्या है, ये आपकी सुइटेबल फ्रिक्वेंसी, सुइटेबल फ्रिक्वेंसी की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, क्योंकि लाइट भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं सुइटेबल फ्रिक्वेंसी लाइट, ठीक, या फिर आप कह सकते हैं और ईएम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, क्योंकि लाइट भी आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ही होती है गाइस, ठीक। तो यहाँ पे आके इस पे गिरेगी, इसके गिरने पे क्या होता है कि आपका जो इलेक्ट्रॉन है ठीक, वो इसको क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। अभी हमने पीछे बात करी क्या कि जब आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आके किसी मेटल सरफेस पे आके स्ट्राइक करेगी और इलेक्ट्रॉन एनर्जी एब्जॉर्ब करके टक देने सी बाहर से आके कूद जाएगा, छलांग मार देगा, तो हम उसको क्या बोलते हैं, ऐसे ही एमिशन को बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन, और इस इफेक्ट को हम बोलते हैं photoelectric effect. और ये आपका क्या कहलाता है, ये आपका कहलाता है फोटो इलेक्ट्रॉन। ठीक, आई बात समझ में। ये आपकी क्या है, ये आपकी मेटल सरफेस है। तो एक बार और हमने अच्छे से रिवाइज कर लिया क्या होता है फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन और क्या होता है photoelectric effect. I hope आपको चीज़ अच्छे से क्लियर है, यहाँ तो कोई कंफ्यूजन कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपके माइंड में। अब बढ़ते हैं आगे कि भाई किसने सबसे पहले इस बात को ऑब्जर्वेशन में लाया, देखा कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। तो गाइज अगर आप इस बारे में पढ़ेंगे तो नाम आएगा Hertz, Heinrich Hertz. The phenomena of photoelectric emission was discovered in 1887। 1887 में सबसे पहले डिस्कवर किया था इस फिनोमिना को। किसने किया था? आपके हेनरिच हर्ट्ज ने, जो कि एक जर्मन फिजिसिस्ट थे। और गाइज आपने फ्रीक्वेंसी पढ़ी है, उसकी एसआई यूनिट पढ़ी है हर्ट्ज, वो भी इन्हीं के नाम पे थी। ठीक, तो काफ़ी अच्छा इनका भी योगदान रहा है फिजिक्स के फील्ड में। During his electromagnetic wave experiment, वो क्या कर रहे थे, वो अपना एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। उन्होंने क्या करा, मैक्सवेल की दी हुई इक्वेशन को अच्छे से स्टडी करा और वो प्रूफ करना चाहते थे कि हाँ भाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव रेडिएशन भी कुछ होती है, और उससे रिलेटेड कुछ अपना क्या कर रहे थे, कुछ अपना डेमोन्स्ट्रेट करना दिखा रहे थे। उसी दौरान उन्होंने इस तरह के इफेक्ट को ऑब्जर्वेशन में लाया। ठीक है, during his electromagnetic wave experiments, in his experimental investigation on the production of electromagnetic waves, वो क्या कर रहे थे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रोड्यूस करना चाह रहे थे by means of a spark discharge. Hertz observed that high voltage spark across the detector loop were enhanced when the emitter plate was illuminated by ultraviolet light from an arc lamp. क्या हुआ भाई, ऐसा कुछ हुआ, वो क्या कर रहे थे, वो तो अपना अपना नॉर्मल एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, ठीक है, नॉर्मल एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। मान के चलो ये कैथोड है और ये एनोड है, ठीक है। उन्होंने क्या देखा कि यहां पे कोई साइड में एक आर्क लैंप रखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, आर्क लैंप। तो आर्क लैंप का जो सोर्स है वो सोर्स क्या कर रहा है भाई, वो आर्क लैंप का जो सोर्स है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को भेज रहा है, यूवी रेज को। क्या कर रहा है, यूवी रेज निकाल रहा है अपने में से, वो चारों तरफ फैल रही है, लेकिन वो यूवी रेज किसी तरीके से कैथोड पे भी आके गिर गई। उसके बाद उन्होंने क्या देखा, उसके बाद उन्होंने देखा कि कुछ इलेक्ट्रॉन जो हैं कैथोड से निकल के आपके आगे बढ़ रहे हैं इस तरीके से।
तो उनके दिमाग में घंटी बजी, भाई क्या ये कैसे हो गया। उन्होंने बार बार ऑब्जर्वेशन करी होगी, अच्छे से समझा होगा, तो उनको ये समझ में आया कि ये जो आर्क लैम्प से यूवी रेज हैं, ये जब कैथोड पे गिरी तो कैथोड ने क्या करा, अपने अंदर में से जो इलेक्ट्रॉन है उसको एमिट कर दिया। और ये कैसे हो रहा है, क्योंकि यूवी रेज एब्जॉर्ब करने के बाद इलेक्ट्रॉन इस कैपेबल हो गए कि वो इस सरफेस के आपके पोटेंशियल बैरियर को तोड़ सके, इसके वर्क फंक्शन से ज़्यादा एनर्जी गेन कर ली और इलेक्ट्रॉन बाहर आ गए। ये सबसे पहला ऑब्जर्वेशन था जो आपके हेनरिच हर्ट्ज ने करा था, ठीक है। तो हमने बहुत अच्छे से इस चीज़ को समझा क्या था आपका ये, और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि सबसे पहले भाई किसने इसको ऑब्जर्वेशन में लाया, ठीक है, और कैसे लाया। शायद आपसे इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक। चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं और अपने दूसरे ऑब्जर्वेशन और आज के लास्ट टॉपिक की बात करते हैं गाइस, और वो है आपका हेलवॉक्स एंड लिनार्ड्स ऑब्जर्वेशन, जो कि सबसे मेन है, ठीक है। इससे रिलेटेड भी आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लेटर बाद में क्या हुआ कि उन्होंने हेनरी के इस एक्सपेरिमेंट को बहुत अच्छे से देखा, समझा, उनको लगा कि हम भी कुछ और अच्छे से इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो उन्होंने एक सेटअप बनाया। कैसा सेटअप बनाया उन्होंने, कुछ ऐसा सेटअप बनाया, उन्होंने जिंक की एक प्लेट ली। क्या करा, जिंक की एक प्लेट ली। जिंक की प्लेट को लेके मान के चलो ये जिंक की प्लेट है, ठीक है, और जिंक की प्लेट को लेके उन्होंने एक इलेक्ट्रोस्कोप से जोड़ दिया। किससे जोड़ दिया, एक इलेक्ट्रोस्कोप से जोड़ दिया, ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके, और यहां पे इन्होंने एक इलेक्ट्रोस्कोप से जोड़ दिया, ऐसे करके, ठीक है। अब देखिए यहां पे इस इलेक्ट्रोस्कोप के इस तरीके से, इलेक्ट्रोस्कोप से तो आप अच्छे से सभी वाकिफ हैं, कुछ ज़्यादा मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये क्या है आपका इलेक्ट्रोस्कोप है, ठीक गाइस। ये क्या है आपकी, ये जिंक की प्लेट है, ठीक, जिंक की प्लेट है। यहां पे इन्होंने क्या करा, इस जिंक की प्लेट पे यूवी रेज लाके डाली। क्या डाली, यूवी रेज लाके डाली। ये क्या है आपकी अल्ट्रावायलेट रेज है, ठीक। तो अल्ट्रावायलेट रेज डालने के बाद इन्होंने क्या देखा भाई, इस, इस जिंक की प्लेट में से कुछ इलेक्ट्रॉन्स एमिट हो गए, ठीक। इलेक्ट्रोस्कोप भाई उस चीज को अच्छे से बता सकता है, डिफ्लेक्शन के जरिए हम देख सकते हैं कि इसमें से इलेक्ट्रॉन निकले या नहीं। तो उन्होंने तीन ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छे से करे। क्या करा, पहले उन्होंने बहुत चालाकी करी। सबसे पहले उन्होंने इस प्लेट को लिया, सबसे पहले इन्होंने इस प्लेट को कैसा रखा, प्लेट को रखा अनचार्ज, प्लेट को इन्होंने रखा पॉजिटिवली चार्ज। फर्स्ट यूज, इन्होंने नेगेटिवली चार्ज मानो मानो इन्होंने पहले negatively, first use negatively charged plate, क्या करा, नेगेटिवली चार्ज प्लेट को यूज करा। इस प्लेट को इन्होंने क्या करा, सबसे पहले नेगेटिवली चार्ज कर दिया। अब देखो बहुत अच्छे से, अगर ये प्लेट नेगेटिवली चार्ज्ड है भाई तो मतलब इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स की संख्या ज़्यादा है, मात्रा ज़्यादा है, अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे ज़्यादा प्रेजेंट है। तो जैसे ही यूवी रेज आएंगी ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करेंगे, एब्जॉर्व करेंगे, साफ सी बात है, और जाते ही यहाँ से ट्रांसफर होने लग जाएंगे नीचे की तरफ, होने लगे, ठीक। तो इन्होंने क्या देखा भाई, इलेक्ट्रॉन तो नीचे बढ़ रहा है आगे, ऐसे बढ़ रहे हैं आगे, समझे मेरी बात को। फिर उन्होंने क्या करा, दोबारे से लिया, दोबारे इन्होंने क्या करा, दोबारे इन्होंने सेकंड पार्ट, अच्छा अब देखो आप इलेक्ट्रॉन्स इसमें से निकलेंगे तो ये धीरे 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 जो प्लेट है फाइनली कैसी हो जाएगी, अनचार्ज्ड हो जाएगी। कैसी हो जाएगी गाइस, अनचार्ज, यानी finally the plate will get uncharge. तो ये पॉइंट मैं सॉरी लिखना भूल गया, लिख देता हूं अब। फाइनली इट गेट अनचार्ज। ये सबसे पहला था सेटअप जो इन्होंने बनाया था, ठीक, कि इन्होंने क्या करा, नेगेटिवली इसको चार्ज किया। फिर उन्होंने क्या देखा, धीरे धीरे सारे इलेक्ट्रॉन उड़ गए भाई, अब तो प्लेट हमारी अनचार्ज रह गई। उन्होंने सर घुमाया होगा, आई ये कैसा हो रहा है। फिर उन्होंने सोचा अरे शायद तुक्का होगा, चलो दोबारा ट्राई कर लेते हैं। दोबारा उन्होंने क्या करा भाई, उन्होंने सेकंड पार्ट में क्या करा, सेकंड पार्ट में उन्होंने अब अपनी प्लेट को किसी तरीके से नेगेटिवली चार्ज ना करके क्या करा, पॉजिटिवली चार्ज कर दिया। नेगेटिव चार्ज ना करके पॉजिटिव चार्ज कर दिया। यहाँ पे यहाँ लिख लेते हैं भाई जिंक प्लेट, वहां तो ये मिटता रहेगा बार बार, ठीक। चलिए, तो अब इन्होंने क्या करा, अब अपनी इस प्लेट को इन्होंने क्या करा, अपना अनचार्ज छोड़ दिया। कैसा छोड़ दिया, अनचार्ज्ड, न्यूट्रल। अब ये कैसी है, अनचार्ज्ड है, न्यूट्रल है किसी तरीके से, इस पर कोई भी चार्ज नहीं है, किसी तरीके से इन्होंने इसको अनचार्ज बना दिया, ना पॉजिटिव चार्ज ना नेगेटिव चार्ज, ठीक। तो क्या करा है भाई इन्होंने आगे, यानी न्यूट्रल है अब ये, ठीक है। अगर ये न्यूट्रल है, मैं यहाँ पे न्यूट्रल लिख दूं तो ज़्यादा सही होगा। अगर ये न्यूट्रल है गाइस, तो इन्होंने क्या देखा कि जो आपकी यूवी रेज इस पे आई, तो भाई न्यूट्रल का मतलब क्या है, same amount of proton, number of protons equals to number of electrons, यानी इलेक्ट्रॉन्स तो प्रेजेंट है ना, लेकिन यूवी रेज के आते ही इन इलेक्ट्रॉन्स ने क्या करा भाई, एनर्जी गेन करी और फिर से अपनी जगह को छोड़ के भाग गए। तो इसका मतलब अब कैसा हो जाएगी प्लेट हमारी, भाई वो तो स्टार्टिंग में अनचार्ज थी, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स के निकलने के वजह से अब हमारी जो प्लेट है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड हो गई। कैसी हो गई, पॉजिटिवली चार्ज। तो first plate is initially लिख लें तो वो भी सही होगा, आप इनिशियली भी लिख सकते हो। इनिशियली मतलब at the starting, initially plate is uncharged. अगर प्लेट इनिशियली अनचार्ज्ड है तो finally it get positively charged, के बाद ये पॉजिटिवली चार्ज होगी। चलिए अब थर्ड पॉइंट आपके लिए मैं आपसे पूछूंगा, आई होप आपने अभी तक सब अच्छे से चीज़ सुनी होगी। अगर अच्छे से चीज़ सुनी है तो थर्ड पॉइंट का जवाब आप दे दोगे। मान के चलो कि अब मैंने क्या करा, इनिशियली अपनी जो इस प्लेट को है, इनिशियली अब इस प्लेट को इनिशियली क्या करा, initially plate is positively charged. अगर ये पॉजिटिवली चार्ज्ड है, initially the plate is positively charge, तो गाइस बताओ फाइनली कैसी होगी? फाइनली इट विल गेट, बताओ आगे की लाइन आपके लिए छोड़ दी। मैं क्या कह रहा हूं, मैंने अब इसको अनचार्ज ना हटा के क्या कर दिया, अब हमने प्लेट ली और किसी तरीके से इस पे पॉजिटिवली चार्ज कर दिया। कितना चार्ज कर दिया, इसको पॉजिटिवली चार्ज कर लिया। तो बताओ सेम फिनोमिना तो वही होना है, जाने इलेक्ट्रॉन ही निकल के हैं, ठीक। मान के चलो कि अब आपने पॉजिटिवली चार्ज लिया, अभी भी तो इलेक्ट्रॉन ही निकल के जाएंगे। तो बताओ अब मैं यहाँ पे क्या लाइन लिखूं, let's see, show me your response. Okay, तो शुभम, सैफ, करण, रवीना, बायोटेक, महक और यहाँ पे Aakriti ji, Payal, show me your response all of you guys. ठीक है, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इसका रिस्पॉन्स दे। Show me your response. Okay let's see. ठीक, नहीं पॉजिटिवली तो वो ऑलरेडी चार्ज थी, एक अच्छा वर्ड देना है आपको, ठीक है। मान के चला कि पॉजिटिवली चार्ज है, अगर सही से लिखें एज इट इज नहीं होगा बच्चा, ध्यान से सुनो, एज इट इज नहीं होगा। एज इट इज कैसे हो जाएगा? मान के चलो स्टार्टिंग में ये जो प्लेट थी, नंबर ऑफ प्रोटॉन यहाँ ज्यादा थे, नंबर ऑफ प्रोटॉन यहाँ पे कितने थे, मान के चलो नंबर ऑफ प्रोटॉन आप पचास लेके चलो, फाइनली नंबर ऑफ प्रोटॉन बढ़ जाएंगे ना, तो कितने हो जाएंगे, मान के चलो भाई इलेक्ट्रॉन्स और ज्यादा निकल गए, तो भाई हम हम यहाँ क्या बोलेंगे कि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स की मात्रा अब ज़्यादा है। अच्छा एक, एक चीज़, sorry, number of proton fix है, वो तो आपका न्यूक्लियस छोड़ के नहीं जाएंगे, सॉरी सॉरी। बात पे आते हैं कि मान के चलो, क्या ये मान के चलो कि नंबर ऑफ प्रोटॉन पचास हैं इनिशियली, लेकिन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, बीस है, तो ये तीस, थर्टी, थर्टी इस पे चार्ज ज़्यादा होगा, तो हम कहेंगे ये प्लेट पे थर्टी चार्ज ज़्यादा है, ठीक है। इस तरीके से हम मान के चले। अब आपका नंबर ऑफ प्रोटॉन फिक्स है पचास, वो तो नहीं जाने वाले। अब इलेक्ट्रॉन्स छोड़ के चले गए, तो बच्चा अब इलेक्ट्रॉन्स बीस ना रह के मान के चलो कि सारे चले गए, जीरो हो गए, तो अब इस पे चार्ज कितना होगा, फिफ्टी का होगा ना। तो हम यहां लिखेंगे finally it will get more positively charge, यानी पहले अगर पॉजिटिवली थी तो अब जाके और पॉजिटिवली चार्ज होगी, मोर पॉजिटिवली। अगर आप सेम लिखोगे तो बच्चा कॉन्सेप्ट गलत हो जाएगा, मोर पॉजिटिवली चार्ज। आई बात समझ में? क्योंकि अब इलेक्ट्रॉन्स के नंबर घटे भाई, प्रोटॉन्स के तो फिक्स रहेंगे, क्यों? क्योंकि वो तो अपना न्यूक्लियस छोड़ के जाने वाले नहीं हैं। आई बात समझ में? अगर कंफ्यूजन मिट गया हो तो प्लीज कमेंट के जरिए बता दीजिएगा। हेलो अभिषेक। चलिए गाइस, आई होप आपने बहुत अच्छे से चीज़ समझी, अगर समझी तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे जवाब होगा मोर पॉजिटिवली चार्ज, ठीक है। सैफ और करण एग्री आप मेरी बात से या मैं कुछ गलत कह रहा हूँ? ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने ये ऑब्जर्वेशन करी, इस ऑब्जर्वेशन के बाद ये फाइनली कंक्लूजन क्या मिला, फाइनली कंक्लूजन क्या मिला भाई, यहाँ पे लिख लेता हूँ, क्या एक लाइन के लिए क्या आगे जाना। कंक्लूजन क्या मिला, कंक्लूजन ये मिला कि आपका फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होता है कब, जब आपकी E M waves strike metal surface तो इलेक्ट्रॉन विल गेट एमिट। ये यहां पे कंक्लूजन मिला। आई बात समझ में? अगर कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट हो तो आप कमेंट के जरिए बता देंगे। ये वाला ऑब्जर्वेशन ज़्यादा अच्छा इसलिए बताते हैं क्योंकि यहाँ पे इन्होंने तीन तरीके से बार बार इसमें एक्सपेरिमेंट करके दिखाए और तीनों ही बार में हमें एक चीज़ मिली क्या कि इसमें से इलेक्ट्रॉन निकल के जा रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा सेटअप था गाइज, ठीक है। तो उन सभी बच्चों के लिए एक नया अनाउंसमेंट, जो बच्चे हमारे प्लेटफॉर्म पे नए हैं बच्चा, धुरंधर बैच बहुत अच्छे से चला जा रहा है और बहुत अच्छे से इसमें वन शॉट, आपके most important question, Menti quiz, doubt solving और सैंपल पेपर सारे सारे ही सेशन होंगे। बट फिलहाल अभी हम वन शॉट पे फोकस कर रहे हैं। वन शॉट खत्म होते ही आपके सैंपल पेपर का चला दिया जाएगी क्लासेस, उसके बाद फिर हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लासेस चलाएंगे, ठीक है। और डाउट सॉल्विंग के लिए आपके ही हाथ में है वो चीज़ बच्चा। हमारे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिख रहा होगा टेलीग्राम का, सो गाइस जाइए उस लिंक पे, उसको आप अच्छे से ज्वाइन करें ग्रुप को, और वहाँ पे आपको जो भी डाउट लगता हो आप डाल सकते हैं, ठीक है। आपके डाउट को सॉल्व करा जाएगा, डोंट वरी, ठीक। बट डाउट जेन्युइन होना चाहिए, टॉपिक से रिलेटेड होना चाहिए जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं।
और गाइज इस बैच में आने के लिए आपको एक भी पैसा नहीं देना, पेड वाला कोर्स बिल्कुल फ्री में मिल रहा है, बहुत अच्छी क्वालिटी की पढ़ाई आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है। उसके लिए आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब करके रख देना है, ठीक है। सब्सक्राइब करते ही आप इस बैच के अंदर हर एक नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाएगा, ठीक है। और गाइज बिल्कुल निश्चिंत हो जाएं, आपके 95% आ सकते हैं अभी भी, अगर आप अच्छे से पढ़ाई करें तो भी आ सकते हैं, ठीक। चलिए, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये हमारा शेड्यूल है, ठीक। अभी हम इस शेड्यूल में कहाँ कहाँ हैं गाइज, आज आपका यहाँ पे आज आपका देखने को मिलेगा क्या, अमीन्स पे वन शॉट मिलेगा आज आपको, ठीक है। शाम को छः बजे केमिस्ट्री पे इसका वन शॉट है, तो गाइज बिल्कुल भी भूलिए मत, टाइम पे आ जाइएगा। और मैं बिल्कुल कह सकता हूँ गारंटी से कि आपको बहुत पसंद आएगा उन बच्चों के लिए जो हमारे प्लेटफॉर्म पे नए हैं, ठीक है। तो ये प्लेटफॉर्म, ये आप शेड्यूल देख सकते हैं, चाहे तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले लें। अगर आपने क्या कर रखा है, अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो आपको नोटिफिकेशन तो टाइम पे मिल जाएगा। चलिए, तो गाइज़ अगर आपको पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ये लिंक शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड के साथ, ताकि यार वो भी लुत्फ उठा सकें उठा सकें फ्री की पढ़ाई का, ठीक है। और सब्सक्राइब तो आपको कर देना है, उसमें आप ही का सबसे ज़्यादा बेनिफिट है। ये कंक्लूजन टू हर्ट्ज वाला एक्सपेरिमेंट का भी यही था ना सर? हाँ बच्चा, कंक्लूजन तो वो भी यही था, कंक्लूजन इसका भी यही है, लेकिन डिफरेंस ये है कि ये वाला जो एक्सपेरिमेंट था इसमें सेटअप के जरिए तीन अलग अलग तरीके से उन्होंने एक ही बात को सिद्ध किया। साइंस में क्या होता है कि कोई अपनी बात को अपनी बात को लेके ज़्यादा प्रूफ अगर आपके सामने रख दे तो आप उसकी बात को ज़्यादा अच्छे से यकीन मानोगे, मानोगे कि नहीं मानोगे? मान के चलो दो बंदे हैं भाई, एक के पास कम प्रूफ्स हैं किसी बात को साबित करने के लिए, एक बंदे के पास ज़्यादा प्रूफ्स हैं, तो आप उसकी बात को ज़्यादा अच्छे से मानोगे, भले ही दोनों सेम ही बात कह रहे हो, साफ सी बात है, ठीक है। तो सभी का अपना अपना अलग अलग कॉन्ट्रीब्यूशन है गाइस। चलिए, तो आई होप आपको आज के लेक्चर में मज़ा आया होगा, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कल आपका इसी चैप्टर के ऊपर वन शॉट है, तो वन शॉट लेना मत भूलना, ठीक है। और बाकी तो आप अच्छे से अभी छः बजे केमिस्ट्री का वन शॉट का एंजॉय करिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। सायोनारा, जल्दी मिलेंगे दोबारा।